ख़बर आजमगण जिले से है जहां कोरोना टीका करण अभियान को लेकर बुद्वार को केंदर सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया है अब देश में 18 वर्ष से उपर के सभी व्यसकों को भी कोरोना वैक्सीन का बूस्टर डोज मुफ्त में लगाया जाएगा अब तक केवल 60 वर्ष या इसके उपर के व्यसकों को ही ये सुईधा मिल रही थी केंदर केस निर्णय के बाद उत्तर परदेश की योगिया दितनाथ सरकार ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है कोरोना वाइरस के संक्रमन से बचाओ के लिए चलाय जा रहे टीका करन अभियान में वैक्सीन के सतरक्ता डोज लगवाने में 18 वर्ष से अधिक उम्र के व्यसक दिल्चस्पी नहीं दिखा रहे हैं दूसरी डोज लगवाने के 6 महिने बाद सतरक्ता डोज लगवाई जा सकती है इस इकरम में आज शुकरवार को सामुदाइक स्वासकेंदर अतरॉलिया पर प्रिकोशन डोज का शुबारम किया गया शुबारम के उसर पर कुल 10 लोगों ने प्रिकोशन डोज लगवाई डॉक्टर ने बताया कि आजादी के अमरित महोत्सों के उपलक्ष में शासन के निर्देश पर सभी CHC पर 15 जुलाई से 30 सितंबर तक प्रिकोशन डोज लगाया जाएगा 75 दिनों तक चलने वाले इस प्रिकोशन डोज को अब 18 वर्ष आयूवर के लोग भी निशुल्क लगवा सकते हैं जिसके लिए सामुदाइक स्वास्त केंद्र तथा सोशय या अस्पताल पर सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक लोगों को प्रिकोशन डोज लगाया जाएगा जो पूरी तरह से निशुल्क है जो अभी तक प्राइविट में 375 रुपे में लगाया जाता था आज 15 जुलाई से 75 दिनों तक ये लोगों को लगाया जाएगा प्रिकोशन डोज सेकेंड डोज के उपरांत 26 सब्ता या 6 माह तक लगाया जा रहा है इस मौके पर डॉक्टर और स्वास्त कर्मी मौजूद रहे सब्सक्राइब के लिए नागरिक को पैसे ली जाए प्रिकाशन उसको उसको निश्व भी लगाएं तक तो दस लोग प्राइए अज से हमारा आजादी के अमर्यत मौसर्श को तेक्ते हुए उत्तर दिन पंदर जुबाई से पाशतर दिन तक निश्व भूस्टर दोज यह क्या है दूसरी दोज के बाद किते दिन बाद लगना है क्या लगना इस पर पहले जो इसका गाइड लाइन था कि इंटर्वल ज लाइन के लिए लाल रंक की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें